वालेकॉम मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्त इम्राम शंस मेमन मौतरम नादरीन आज मैं हूँ खानेवाल अपनी वरक्षाप पे यह एक चेंज का प्लोडर है सवाद का सैफला भाई का तो इसकी आज टेस्टिंग कर रहे है यह सैफला भाई का प्लोडर है इसकी हम केस्टिंग करें और फुल फिलर लगए है इसमें जैसे मैं लगाता हूँ और यह जो दूसरा अप्लोडर है कि इसका अस्तर किया हुआ है हमने यह है अपना बन्नू का राउख बाई का तो यह फाइनल है यह जैस्ट हमने किया हुआ है पहले यह पांच आस्पावर की मोटर है गेर मोटर और इसके साथ इन्वेटर होगा सेवन पाइंट इलेवन गा और यह सेफला भाई का मशीन है यह हीटर है और हम हीटर के आगे तेंकी लगाते हैं यह अट्टाइस सिंच का टेंकी है फुल डबल जैकेड है कि चैंज का वरा में यह भी मोटर है और यह पानी के कनेक्शन है इन आउट के इसमें यह वाटर पंप लगा हुआ है यह हीटर लगा हुआ है तो आज है टेस्ट करें थे यह सेफला भाई का प्लोडर और यह बन्नू का यह अपना है राउट भाई का यह अल्मॉस्ट यह वाइट कलर इसके होना है राउट भाई का तो आज प्रोड़क्शन हो कर रहे हैं यह भाई आया हुए पिशावर से अस्राम अलेकुम भाई जान क्या जाल है सर अलहब दिल्ल्ह लाकर शुक्र है अल्ला से रादी हैं क्या नाम है सराव का मेरा अब्दु सतार और्प प नारस का से वाब पिशावर से मशीन बनवाने आएं कैसी मशीन हैं हमारी अच्छा मशीनों से रादी हो बहुत में हैं अच्छा हमारी फार्मूलेशन आपको कैसी लगी बढ़ी अच्छी लगी खुश में यहां और बहुत जबर्दस यह टेस्टिंग हो रही है यह साबू निकल लाएं तो एक हमारा दूसरा दोस्त भी आया हुआ है यह स्टाप्पड़ा हुआ है सतरा का और यह न्याज भाई का काटन पड़ा हुआ है जो बनू का है यह काटन बनू जाएगा वो गामा लेक्स का नोडल पड़ा हुआ है यह हमारी लेब है यहां पर आल्टवाल खुश हुआ है यहां हर चीज यहां पर अवे अवेलेबल है और यह 10 इंच का पिलोड है अभी पंच भी हो रहा है अभी हम पंच करें साबुन यह साबुन पंचिंग और यह मैनुएल इसका हैंडल अभी नहीं लगाया शान भाई इसका हैंडल क्यों नहीं लगाया शुबह लग जाएगा इंशाल्ला लग जाएगा यह पंच मशीन है उस पर हम पंच करें हैं कौन सा साबुन वन सेंट साबुन यह नीचे यह पड़ा हुआ है और द यह मतीन भाई का प्लोडर बन रहा है जिनका तालुक कश्मीर से है मतीन भाई यह आपका प्लोडर बना हुए बस आल टेंक्यर शंक्यर बनी हुई है वर्म शरम नीचे पड़े हुए और दूसरा वर्म है मुजाइद वोयो जिनका तालुक से है मेरापुर से उनका भी प्ल हुए एक यह प्लोडर हमारा बना हुआ है पंच पंच मशीन यह पड़ी यूसिफ शाह का यूसिफ शाह भाई यह आपका पंच मशीन पड़ा हुआ है यह आलमोस मिक्सर सारे सब के त्यार पड़े हुए हाँ भाई पंच होआ है अभी डाई साफ कर लो और इसका मुझे पंच दिखाओ यह शान भाई पंच कर रहा है शान भाई इसको रख भाई वाली मशीन को सुबा को हैंडल लाजमी लगा ना ठीक है उसके बाद पैंट होगा अगर हेंडल होता तो यह एक ही पंच में आपका पंच हो जाता इसलिए मैं कहता हूं यह वन सेंट है जी यह शान भाई पंच करें शान भाई यह लेलो यह हमारा च्छोटा सा सेटप है यह सवाज जाएगा सेफला भाई का और यह बन्नू जाएगा रोख भाई का और लोया मेंगा हो गया है यह तारिक मेमन साव है खैरपूर का उनका यह पंच बना हुआ है और यह दूसरा भी आटो पंच पड़ा हुआ है यह बन रहा है अभी यह हमारा वक्षा पे यह जी साथ लाग खुर्पे का चेंज का हम आटो पंच के साथ पेकेज चला रहे हैं साथ लाग सोला हजार पांच खुर्पे का तो किसी भी भाई को मशीने चाहिए या कोई केमिकल चाहिए नोडल्स चाहिए कोई भी प्राबलम हो आप मुझसे राप्ता कर सकते हो मेरा नंबर है 038-322-4434 काइंडली एक रुकेस्ट के आप लोगों के साथ मुझे काल्स वगरा ना किया करो बादों मरतबा में बिजी होता हूँ तो आप मुझे वाटसप पे आप राप्ता करो वाटसप पे आप मुझे मेसेज करो या वाइस कर लो जैसे मैं फुरी होँगा मैं सब भाईओं को रिप्लाइद दे देता हूँ तो शान बाई कैसी फार्मूलेशन ही है यह शान बई पंचिंड कर रहा है यह काटन पडावाई न्याज बाई का न्याज बाई यह काटन का दीदार कर लो आप यह तने सारे बोरे सारे आपके ये बन्नू आएंगे आपके पास इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा अपनी दौआ में हमेशा मुझे याद कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करूएं ताके हर आने वाली मालूमाती वीडि से उस बातों से मुस्तफी हो सके तो अभी इजाज़त दीजिएगा मलते हैं अगले उडियो में जिन्दगी ने साथ दिया तो पाकिस्तान जिन्दाबाद जिन्दाबाद